इस वीडियो में हम कंप्यूटर्स के डिफरेंट एसेसरीज़ के बारे में पढ़ेंगे, जैसे कि स्कैनर्स, स्पीकर्स, साउंड कार्ड्स और वीडियो कार्ड्स जो हम लोग बाहर से लगाते हैं एक्स्ट्रा इक्विपमेंट्स के रूप में। तो इसमें हम लोग वन बाय वन जाएंगे और एक एक के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले स्कैनर क्या होता है, स्कैनर क्यों चाहिए, स्कैनर किस लिए चाहिए। तो जब हम लोगों को किसी भी हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में इमेज के फॉर्म में कन्वर्ट करने के, के लिए एक डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है। जब हम लोगों को हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में चेंज करने के लिए डिवाइस की ज़रूरत पड़ती है, पिक्चर बनाना रहता है, इमेज बनाना रहता है हार्ड कॉपी का, फोटोग्राफ्स लेना रहता है, तो उसके लिए हम लोगों को स्कैनर चाहिए। तो जैसे कि scanner is a device that takes a picture of an images that exist outside the computer such as a photograph और a drawing on the paper. Means जो हार्ड कॉपी में है, जो हार्ड में है, प्रिंट रखा हुआ है, डिफरेंट बुक्स हैं, डिफरेंट इमेजेज हैं, उसको जो हम लोग को फ़ोटो लेना रहता है, उसको स्कैन करना रहता है, उस, उसके लिए हम लोग स्कैनर को यूज़ करते हैं। ये डिजिटाइज करता है किस चीज़ को, डिफरेंट इमेजेज को, डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स को इसको डिजिटाइज करता है और डिजिटल इंफॉर्मेशंस देता है एज ए कंप्यूटर फाइल के रूप में। ये स्कैन्ड इमेज को हम लोग अपने वर्क के लिए यूज कर सकते हैं। ये सेवरल वेराइटीज़ का आता है। स्कैनर क्या होता है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ होता है। पहला टाइप हम लोग हैंड हेल्ड बोलते हैं, जो कि हाथ से हम लोग मान लो कोई प्रिंट है या कोई इमेजेज है, उस पर रोल ओवर जब करते हैं तो ये एक इमेज हमको जनरेट करके देता है। ये एक्सपेंसिव होता है और एग्जीक्यूटिव यूजों के लिए यूज किया जाता है। दूसरा फ्लैट फ्लैट बेड स्कैनर, ये क्या होता है, स्मॉल कॉपी मशीन्स होता है। मतलब हम लोगों के पास एक जैसा प्रिंटर, प्रिंटर के ऊपर एक लगा हुआ देखते होंगे हम लोग, या अलग से स्कैनर्स आता है जिसपे कि हम लोग अपने हार्ड डेटा को रख के उसके सॉफ्ट डेटा को कन्वर्ट कर सकते हैं। तीसरा वीडियो स्कैनर्स आता है जिससे कि वीडियो के द्वारा वीडियो स्कैनिंग हम लोग कर सकते हैं। और इसमें हम लोग जब भी यूज करते हैं तो उसके लिए हम लोगों को कुछ न कुछ डिवाइस सॉफ्टवेयर का ज़रूरत पड़ता है, डिवाइस ड्राइवर का ज़रूरत पड़ता है, और जब तक डिवाइस ड्राइवर इंस्टॉल नहीं करेंगे तब तक हम लोग स्कैनिंग प्रोसेस नहीं कर सकते हैं कंप्यूटर्स पे। और ये नॉर्मली जो डिवाइस ड्राइवर होता है वो स्कैनर के साथ ही हम लोगों को सप्लाई किया जाता है। तो स्कैनर्स हम लोग यूज़ करते हैं किस लिए, हार्ड डाटा को सॉफ्ट डेटा में कन्वर्ट करने के लिए in the form of image.
और दूसरा टॉपिक है हम लोगों का स्पीकर्स। तो स्पीकर क्या होता है? स्पीकर क्या करता है हम लोगों को? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को साउंड वेव्स में कन्वर्ट करता है। कंप्यूटर में क्या रहता है, किस फॉर्म में रहता है हमारा साउंड? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के रूप में। कंप्यूटर क्या देता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव देता है और उसको कन्वर्ट करके हमारे कानों तक साउंड वेव के द्वारा स्पीकर्स हम लोगों को साउंड देता है। ये एक आउटपुट डिवाइस है। स्पीकर क्या है? एक आउटपुट डिवाइस है जो कि कंप्यूटर सिस्टम के साथ यूज किया जाता है। ये किसी भी दूसरे भी टाइप के डिवाइसेस के साथ हुक्ड किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कंप्यूटर का जो स्पीकर्स होता है वो सिर्फ कंप्यूटर के साथ ही हो सकता है, दूसरे डिवाइसेस के साथ भी इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं अगर इसमें कंपेटिबिलिटी है तो। अब जब स्पीकर्स है वो क्या करता है? रिसीव करता है ऑडियो इनपुट। किससे? डिवाइस से, किसी न किसी डिवाइस से, जैसे कि कंप्यूटर्स है, जैसे कि हमारा मोबाइल है, उससे क्या करता है? रिसीव करता है ऑडियो इनपुट और उसको ऑडियो रिसीवर के रूप में स्पीकर काम करता है। फिर क्या करता है? इसको फॉर्म करता है, एनालॉग से डिजिटल फॉर्म में चेंज करता है। और एनालॉग स्पीकर्स नॉर्मली क्या करता है? एम्पलीफाई करता है एनालॉग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को साउंड वेव में, और तब हम लोगों को आउटपुट देता है। साउंड वेव्स क्या करता है? प्रोड्यूस करता है एनालॉग फॉर्म, डिजिटल स्पीकर बिल्कुल कन्वर्ट करता है, मस्ट कन्वर्ट करता है, फर्स्ट कन्वर्ट करता है digital input to an analogue signal, और तब हमारा साउंड वेव जनरेट होता है। The sound जो प्रोड्यूस होता है वो डिफरेंट फ्रीक्वेंसी का और डिफरेंट एम्पलीट्यूड्स का होता है। The frequency जो होता है वो हो हाई और लो पिच पे हो सकता है, और साउंड वेव कभी भी जो जनरेट होता है मल्टी चैनल्स के लिए किया जाता है, कम से कम दो चैनल के लिए ज़रूर करता है, जिससे कि हमारे कान में सुनने में अच्छा लगे। अगर एक चैनल पे रहेगा तो हमें कभी लगेगा लेफ्ट से हमको सुनाई दे रहा है तो कभी राइट से सुनाई दे रहा है, लेकिन कम से कम दो चैनल से रहता है तो हमको ऐसा लगता है कि नहीं एक साथ साउंड बज रहा है। और कभी-कभी हम लोग मल्टीपल चैनल से भी इसमें सुनते हैं। इसका एम्पलीट्यूड, लाउडनेस वगैरह डिटरमाइन किया जाता है एयर प्रेशर के द्वारा, स्पीकर्स के साउंड वेव्स के एयर प्रेशर के द्वारा इसका एम्पलीट्यूड और लाउडनेस डिफाइन किया जाता है, डिटरमाइन किया जाता है। ये जब स्पीकर्स क्रैंक करता है तो इंक्रीज करता है एयर प्रेशर्स को और हम ये साउंड वेव प्रोड्यूस करता है। सिग्नल जो प्रोड्यूस होता है ऑडियो सोर्सेज के द्वारा वो बहुत ही हाई होता है कंप्यूटर Sound Card के लिए, और इसको एम्पलीफाइड करके हमारे स्पीकर्स तब हम लोगों को डिलीवर्ड करता है।
एक स्पीकर जो एक्टिव होता है उसमें वॉल्यूम कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। अगर वॉल्यूम कंट्रोल नहीं है तो वो पैसिव स्पीकर्स हो गया, मतलब जितना साउंड्स वीडियो में है, जितना साउंड्स ऑडियो में है वही प्रोड्यूस करेगा। अगर स्पीकर में वॉल्यूम कंट्रोल लगा हुआ है तो वो क्या हो गया, एक्टिव स्पीकर हुआ। उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, उसके वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं। पैसिव क्या हो गया, जो ऑटो जितने वॉल्यूम पे रिकॉर्ड किया हुआ है उतने वॉल्यूम पे हम लोगों को आउटपुट दे दे, तो वो पैसिव हो गया। चूँकि स्पीकर जो होता है वो एम्पलीफाई नहीं करता है, एम्पलीफाई नहीं करता है ऑडियो सिग्नल्स को, वो क्या करता है, एक high level of audio inputs रहता है और ऑडियो एम्पलीफायर्स जो होता है वो प्रोड्यूस करता है। स्पीकर जो रहता है पेयर में हम लोग जैसा कि पहले भी बोल चुके हैं कि पेयर में दिया जाता है क्योंकि स्टूडियो साउंड्स जनरेट करे। Left and right speaker transmits करता है ऑडियो को कंप्लीट सेपरेट चैनल पे। अगर डिफरेंट चैनल पे ऑडियो ट्रांसमिट किया हुआ है तो हमारे कान को सुनने में अच्छा लगेगा। लेफ्ट एंड राइट से सेम टाइम मिलते रहेगा, नहीं तो फिर हम लोगों को लगेगा कि कहीं एक साइड तो नहीं बज रहा है। सराउंडेड सिस्टम्स में हम लोग चार से लेके सात स्पीकर तक रहते हैं और उसके बाद सब सब वूफर रहते हैं और हम लोग क्या कर सकते हैं, रियलिस्टिक एक्सपीरियंस कर सकते हैं साउंड का। जैसा हम लोग बोलते हैं तो लगता है वैसा ही लगता है जब हम लोग स्पीकर्स में उस साउंड को चलाते हैं तो। अब Sound Card क्या होता है, Sound Card क्यों चाहिए? तो नॉर्मली जो हम लोगों के पास सिस्टम्स आता है, आज के सिस्टम्स में, आज की बात अगर हम लोग करेंगे तो नॉर्मली सारे पीसीज में Sound Card इनबिल्ट आते हैं। लेकिन अगर हम लोग नाइन्टी एंड टू थाउजेंड के दौर में, 2005 से पहले के दौर में चलेंगे तो Sound Card सारे सिस्टम्स में इनबिल्ट नहीं होता था। नॉर्मली लोगों को लगाना पड़ता था अलग से। किस लिए? साउंड सुनने के लिए, साउंड सुनने के लिए, साउंड रिकॉर्ड करने के लिए ये हम लोगों को इनबिल्ट नहीं रहता था और लगाना पड़ता था। तो Sound Card जो क्या है, ये audio output device, sound board and audio card, ये तीनों का कॉम्बिनेशंस है। Sound Card क्या है? Audio output device, sound board and audio card. तो ये क्या करता है, ऑडियो रिसीव कर सकता है, ऑडियो आउटपुट दे सकता है और साउंड बोर्ड पे हम लोगों को ऑडियो को प्ले करा सकता है। तो Sound Card क्या है, एक्सपेंशन कार्ड है आईसी के, आईसी प्रोड्यूसिंग के लिए, जो कि हम लोग को स्पीकर्स या हेडफोन्स में साउंड को प्रोड्यूस कर सकता है। तो कंप्यूटर को काम करने के लिए Sound Card नहीं चाहिए, लेकिन जब हम लोग इसमें एक्सपेंशन करते हैं मदरबोर्ड्स में, तो ऑन बोर्ड्स पे हम लोग साउंड स्लॉट्स को एक्सपेंशन स्लॉट्स में हम लोग लगा सकते हैं मदरबोर्ड पे।
अब साउंड कार्ड का कनेक्शंस क्या क्या है? डिजिटल आउट, ये डिजिटल आउट क्या है? तो हम लोग सराउंडेड साउंड्स और लाउड स्पीकर्स यूज करते हैं, वो डिजिटल आउट में लगा सकते हैं। साउंड इन और लाइन इन, ये ब्लू वाला जो रहता है, इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक्सटर्नल ऑडियो सोर्सेज के लिए, जैसे कि टेप रिकॉर्डर है, रिकॉर्ड प्लेयर है, सीडी प्लेयर है, इस सबको लगाने के लिए क्या क्या करते हैं, ब्लू वाले में डालते हैं। माइक्रोफोन पिंक कलर का जो रहता है, यहाँ हम लोग डिफरेंट कलर देख रहे हैं ना, yellow, blue, pink, green and black. तो वही हम लोग यहाँ क्या किए, डिजिटल आउट जो हो गया, जो स्पीकर्स वगैरह के लिए लगाया जाता है, वो कौन सा कलर है, येलो है। उसके बाद ब्लू कलर क्या आ गया हमारा एक्सटर्नल ऑडियो सोर्सेज के लिए। माइक्रोफोन के लिए क्या आ गया, पिंक कलर आ गया। साउंड आउट और लाइन आउट का क्या है, ग्रीन कलर, जो कि हम लोग नॉर्मली सुनने के वक्त स्पीकर्स को लगाते हैं और ये करते हैं। साउंड आउट और लाइन आउट ग्रीन कलर। उसके बाद फायर वायर, ये क्या होता है, हाई क्वालिटी साउंड कार्ड्स में लगा होता है जब हम वीडियो कैमरा और वगैरह को यूज़ करते हैं, जिससे कि हम लोगों को डॉल्बी साउंड वगैरह का आउटपुट देना पड़े। मीडी या जॉयस्टिक्स, ये 15 पिन येलो कनेक्टर्स रहता है और इसमें साउंड कार्ड को हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। अब साउंड कार्ड हम लोगों ने देख लिया, अब वीडियो कार्ड्स या ग्राफिक्स कार्ड हम लोग बोल सकते हैं। तो पहले जो हम लोग यूज़ करते थे सिस्टम्स, जैसे साउंड कार्ड की बात हम लोगों ने की, वैसे ही वीडियो कार्ड पहले जनरेट्स नहीं रहता था। पहले हम लोगों के सिस्टम्स में एक्सपेंडेड नहीं रहता था। नॉर्मली हम लोग क्या करते थे, डॉस प्रॉम्प्ट में काम करते थे और डॉस प्रॉम्प्ट में काम करने के लिए वीडियो कार्ड की कोई ज़रूरत नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे मल्टीमीडिया का प्रभाव बढ़ा हमारे सिस्टम्स पे, वैसे वैसे वीडियो कार्ड्स, साउंड कार्ड्स वगैरह का इनबिल्ट आने लगा और आज के सिस्टम्स में वीडियो कार्ड जो आता है वो इनबिल्ट आता है। तो वीडियो कार्ड अल्टरनेटिवली क्या होता है, डिस्प्ले एडेप्टर बोलिए, ग्राफिक्स कार्ड बोलिए, वीडियो एडेप्टर बोलिए, वीडियो बोर्ड बोलिए या वीडियो कंट्रोलर बोलिए, ये सब क्या है, एक एक्सपेंशन कार्ड है जो कि कंप्यूटर मदरबोर्ड पे लगा रहता है। ये क्रिएट करता है क्या, पिक्चर ऑन अ डिस्प्ले। हमारे कंप्यूटर पे जो डिस्प्ले दिखाता है वो किसके मदद से दिखाता है, वीडियो कार्ड की मदद से दिखाता है। इससे हम लोग पेजेस देख सकते हैं, ग्राफिकल पेजेस देख सकते हैं। ब्लैक एंड व्हाइट तो हम लोग पहले भी देखते थे, बिना वीडियो कार्ड का भी देखते थे। जब ये piece of hardware inside of our computers है जो कि प्रोसेस करता है, इमेज एंड वीडियो प्रोसेस करता है, और ये हैंडल किसके द्वारा होता है, सीपीयू के द्वारा होता है। वीडियो कार्ड जो होता है वो यूज होता है गेमर्स के द्वारा। जो गेमर्स होते हैं उनको वीडियो कार्ड की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि गेमिंग में हमको बहुत ही इंस्टेंटली, बहुत ही कम समय में ढेर सारे ग्राफिक्स का रिफ्रेश होता है तो उसके लिए वीडियो कार्ड का ज़रूरत पड़ता है। वीडियो कार्ड का डिफरेंट पोर्ट्स है, D V I, H D M I, S video and V G A. V G A जो है हम लोग का मॉनिटर जो कनेक्टेड होता है वो किससे होता है, वी जी ए कार्ड से होता है। पहले जो होता था वी जी ए पुराने सिस्टम्स में जो रहता था वो एस वी जी ए रहता था। अब क्या है, और डी वी आई और एच डी एम आई ये जो है बड़े सिस्टम्स के लिए हैं। जैसे कि प्रोजेक्टर्स हमको ऐड करना रहता है तो डी वी आई या एच डी एम आई के थ्रू करते हैं, या आप टीवी जो आज आ रहे हैं, स्मार्ट टीवीज आ रहे हैं, उसमें हम लोग को एच डी एम आई port लगा रहता है। ये विजुअल ओवरव्यू देता है एक कंप्यूटर वीडियो कार्ड का, जो यहाँ है हमारा विजुअल ओवरव्यू है। दो है, एक पीसीआई एक्सप्रेस जो अब ट्रेडिशन में है और पहले जो इंटरनल कंप्यूटर में लगा रहता था वो वाला है। इसमें ये देख रहे हैं हम लोग नो डीवीआई कार्ड्स है, ये एस वीडियो है और ये वीजीए है। ये वीजीए जो है वो अभी भी हम लोगों को नॉर्मली जो मॉनिटर जो लगाते हैं वो वीजीए कार्ड में ही लगाते हैं। पहले एस वीडियो आता था, आपको अब वीजीए नहीं है, डीवीआई कार्ड्स है और एचडीएमआई कार्ड्स है। अब the above picture the below picture illustrate कर रहा है क्या, वीडियो पार्ट्स का, जिसमें कि वीडियो कार्ड्स रहता है। विजुअल एग्जांपल वीडियो कार्ड्स का हम लोग देख रहे हैं। इसमें फर्स्ट पिक्चर क्या है, एजीपी वीडियो कार्ड्स है। ये अर्लियर वीडियो कार्ड्स है जो पहले सिस्टम्स में लगाया जाता था, और नया जो वीडियो कार्ड है वो पीसीआई एक्सप्रेस वीडियो कार्ड्स है। ये आज के गेमिंग कंप्यूटर्स में यूज होता है, खास करके इनबिल्ट तो रहता ही रहता है हम लोग का। Thank you. इस तरह से हम लोग।